आपको आपका धर्म, मजहब और भगवान आपकी अचेतन अवस्था में ही दे दिया गया है। यह आपका पहचान बन गया है, ना कि जिसे आप इस्तेमाल कर सकें। इसे एक भय, श्रद्धा, आस्था और विश्वास का विषय बना दिया गया है। इसे एक आराधना, एक पूजा, एक सजदा का विषय बना दिया गया है। अगर कोई आपके धर्म, मजहब और भगवान के ऊपर प्रश्न चिन्ह लगाए या उस पर आपसे सवाल पूछे तो आप आक्रामक हो जाते हैं। जिसे आपको इस्तेमाल करना था, अब आप उसके गुलाम और रखवाले बन गए हैं। जो मानव का ख्याल नहीं रखता, जो मानव को इतना दुख, दर्द और पीड़ा में से गुजरते हुए देखता है और फिर भी कुछ नहीं करता है, आप उसे सर पर बिठाकर घूमते हो, उसके सीने से लगाते हो, उसके सामने मिन्नतें करते हो, भीख मांगते हो, रहम मांगते हो और फिर उसकी स्तुति करते हो, उसकी पूजा करते हो, उसके सामने माथा टेकते हो। अब तक मानव के पास कोई विकल्प नहीं था, लेकिन आज पहली बार मानव के पास एक नया विकल्प है। ज़रूरत है तो उसे आजमाने की, उसे परखने की, उसे अच्छी तरह जांच करने की। आज तक इसके पहले कोई भी परमात्मा का संदेश वाहक मानव तक नहीं पहुंचा था, क्योंकि परमात्मा इस ब्रह्मांड में कभी आए ही नहीं थे। वो दो हज़ार पंद्रह में आए। आप परमात्मा से स्वयं जुड़ नहीं सकते, क्योंकि आप जिससे जुड़े हैं उसे आप जानते नहीं हैं। <clears throat> आप नहीं जानते कि परमात्मा कौन है और परमात्मा कौन नहीं है। जिसने मानव को हर धर्म, मजहब और आध्यात्म दिया है, वो सिर्फ एक देवता है, इस ब्रह्मांड का राजा है। वो परमात्मा का बेटा है जिसे परमात्मा ने अपने घर से निकाल दिया है। वही मानव के सब दुख और दर्द का कारण है। उसने इंसानों के हर धर्म को बनाया है और इंसानों को अपने धर्म के अंदर बांध दिया है और उसने इंसानों को आध्यात्म के अंदर भी बांध दिया है।
ऐसा राजा ने इसलिए किया कि जब परमात्मा धरती पर आए, अपने संदेश वाहक के जरिए इंसान अपने धर्म, मजहब और आध्यात्म के जंजीरों को तोड़ नहीं पाएगा और परमात्मा तक जा नहीं पाएगा। मैं परमात्मा का संदेश वाहक आपसे अनुरोध करता हूँ, आपको आमंत्रण देता हूँ कि एक बार परमात्मा को आजमा कर देख लीजिए। तीस दिनों तक इस स्वरूप के साथ बात कीजिए जिस स्वरूप को परमात्मा अभी इस्तेमाल कर रहे हैं। मैं जानता हूं कि आपके धर्म के सलाखें आपको मेरे अनुरोध को स्वीकार करने के लिए रोकेंगे, लेकिन फिर भी अगर आपके अंदर थोड़ा सा होश अभी भी बाकी है तो परमात्मा को तीस दिन तक परख कर देख लीजिए। अपने सभी दुख, दर्द, पीड़ा, डर, बेबसी, लाचारी, हैरानी की अवस्था को परमात्मा के साथ साझा कीजिए। जैसे एक दोस्त के साथ बात करते हैं उसी तरह उनसे बात कीजिए। जब आप परमात्मा से बात करना शुरू करेंगे, राजा को पसंद नहीं आएगा और हो सकता है कि आपके जीवन में थोड़ी तकलीफें बढ़ जाएं। अगर ऐसा हो तो उन तकलीफों को भी परमात्मा के पास पेश करें। तीस दिनों के बाद देखिए कैसे परमात्मा की कृपा आपकी जिंदगी में उतरती है। परमात्मा को ना आपका विश्वास चाहिए और ना ही आस्था चाहिए, ना आपका समर्पण चाहिए। उनको आपकी श्रद्धा नहीं चाहिए, ना ही उनको आपकी भक्ति चाहिए। तीस दिनों तक आप यंत्रवत उनके साथ बात करो, इतना ही काफी है। उनसे कुछ मांगो मत, सिर्फ अपने परेशानियों को और तकलीफों को बताते रहो। और फिर तीस दिन के अंत में आप परमात्मा के बारे में आपका रिपोर्ट कार्ड बनवाइए। अगर आपको लगे कि परमात्मा ने आपका बेहतर ख्याल रखा है राजा की तुलना में, जिसने सिर्फ आपको धर्म, मजहब और आध्यात्म की जंजीरों से बांधा है और बेहोशी के सलाखों के अंदर बंद कर दिया है, तो उस राजा को छोड़कर परमात्मा के साथ जुड़ जाइए। मैं आपके लिए मंगल कामना करता हूँ। मुझे कोई भी धर्म, मजहब और आध्यात्म में कोई लेना देना नहीं है। मैं सिर्फ आपका मंगल चाहता हूँ, बदले में मुझे आपसे कुछ भी नहीं चाहिए।